प्रबात करेंगे साई की नवरत्न कैबिनेट की तुत्ताय हो गए है साई के सपहसालार 36 गल में विश्णुदेव साई की कैबिनेट का विस्तार हो गया है नौ विधायकों को आज राजिपाल विश्व भूशन हरीचंदन ने मंतरीपत की शपत देलाई पुरानों के साथ साथ नएचारों को मौका में दिया गया है कैबिनेट में एक मात्र महिला लक्षमी राजवाडे शामिल की गई है पहली बार विधायक बनी राजवाडे मंतरी बंडल में सबसे कम उम्मर की मंतरी थी है तो साई की कैबिनेट का शपत ग्रहन हो गया मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की सपत लेती हूँ मैं टंकरा वर्मा इश्वर की सपत लेता हूँ मैं दयालदास बगेल इश्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सची सद्धा और निष्टा रखूँगा मैं भारत की प्रभूता और अखंड़ता अक्षुन रखूँगा कुछ और हम खबरों का रुक करेंगे जगदलपूर में धान खरीदी के इंदरों में आने वाले किसानों के चेहरे खिले हुए हैं बड़ी संख्या में किसान धान खरीदी के अंदर पहुंच रहे हैं किसानों ने प्रदेश सरकार को धन्यवाद दिया है किसानों से प्रतियकर 21 कुंटल की के हिसाब से एक तीस सो रुपए में धान खरीदी हुनी है बस्तर के किसानों ने काई कि प्रदेश सरकार ने वाइदा किया उसे पूरा किया आप किसानों को पचीस दिसंबर का इंतदार है जब उन्हें दो साल का बोनस मिलेगा कि ने मोदी सरकार तब किये हैं तो अब लाए है तो अकल पर फिर पेमेंट होगा तो पता चलेगा है नहीं क्यों हुआ है अब तो गोशुक्त हैं अभी तो इस साल तो ज्यादा घोस्टा किया है सर पहले का गोश्णा तो दूसरा था अभी क्या है अभी तो एक और में वह पहले तो 15 कुल्टल पकड़ती रहे हैं जश्पूर जिले की प्रमुक जनजाती नागवंशी समाज के लोग 2017 के पहले अपने जाती प्रमायंट पत्र बनवाने को लेकर काफी परिशान रहते थे मात्रात्मक तुल्टी की वज़े से हजारों लोगों को आर्खशन का लाब नहीं मिल पा रहा था लेकिन ततकालीन भाजपा सरकार की पहल पर इनका जाती प्रमायंट पत्र बनने लगा 2017 को दिसंबर में इस समाज को फिर से आर्खशन का लाब मिलना शुरू हुआ तब ही से नागवंशी समाज के लोग गौरव दिवस मना रहे हैं इस बार प्रदेश के मुख्यमत्री विश्णुदेव साई की पत्नी कोशलया स्याय नागवंशी समाज के कारेकर में पहुँची कोशलया साय ने नागवन्षी समाज को प्रदेश में नई सरकार के गठन होने की बदाई दी और समाज के उत्थान की कोशिश करने की बात कही कोरिया के मार्ग दर्शन संस्था महाविद्याले में एड्मिशन को लेकर छात्रों ने प्रशाचन पर गंभीर आरूप लगाए यहां कई जलों से चात्र एड्मिशन के लिए हैं चात्रों का आरूप है कि बीट कॉलेज में एड्मिशन के लिए उससे जादा पैसे मांगे जा रहे हैं मामले की जाज के लिए ज़रा प्रशाशन की टीम बीएट कॉलेज में पहुंची तो दूसरी तरफ छात्रों ने विरोध प्रदर्शन किया जाने के बाद वैकुनपूर में जाने के बाद वैकुनपूर में मैं मेरे कुछ खीश के लिए विलों को बहुत सारे टॉर्चर करने लगे मैं किवाल 32,000 रुपे मतलब रख कर गया था तो कि SCRT के नियम के तहत 32,200 या 33,000 के आसपसर रहता है लेकिन मेरे से 47,49,000 रुपे कर डिमान किया गया और मैं मेरे जेब में पैसा नहीं होने के वज़े से मेरे को कॉलेज में डमीशन नहीं मिला वो मेरे को बाहर कर दे दंतेवारा जिले में ऐसे दरजनों गाउं मिल जाएंगे जहां केंदर सरकार की नल जल योजना बेहाल है दो साल पहले पाइपलाइन बिछाई गई लेकिन एक वूंद पानी भी नहीं आया लंबे दोक्तान को लेकर ठिकदारों ने कई जगह पर काम अधूरा छोड़ दिया अब डबल इंजन के सरकार से जनता की उम्मीदे बढ़ी हुई है लेकिन विभाग बजट करो नरू रहा है ग्रामीनों का कहना है कि तीन साल बीट गए लेकिन नल से पानी नहीं मिल पाया सूरजपुर में मानवता को शर्मसार करने वाली तस्वीर सामने आई है नेशनल हाईवे 43 पर सडक किनारे 15 हर दिन की बच्ची को लावारिस हालत में छोड़ दिया गया इस्थानी लोगों ने बच्ची को उठाया जिला प्रशाशन को सूचना दी इसके बाद जैनगर पुलिस और बाल संरक्षन एकाई की जो टीम हों मौके पर पहुंची और बच्ची को जिला इस्पदाल में वहती करवाया गया बच्ची का इलाज जारी है बच्ची के माता पिता की तलाश भी की जा रही है स्वर्गुजा के मैंनपार्ट में सैलानियों का अड़ा बन गया है यहां की प्राक्रतिक सुंदरता सैलानियों को आकरशित करती है हजारों के संख्या में सैलानी यहां पहुंसते हैं बौद मंदिर जलजली अल्टा पानी टाइगर पॉइंट संसट पॉइंट इससे देखने के लिए पहुंसते हैं और इसके चलते होटल व्यापारियों और जो छुटे कारोबारी हैं उन्हें भी वीकेंड में अच्छी आमदनी होने लगी है मैनपार्ट को छटीजगड के शिंबला के तौर पर जाने जाता है इसका वर्तवान तापवान चार डिग्री सेल्सियस तक गिर गया है जो मैं कई वर्षों से रहने बाज भी देखनी पाया था ना के वल मैनपार्ट परसे यहां के जो पांचे स्पोर्स जो हमने देखे अनरोध रहेगा च्छेतर को और प्रमोंट करें हम लोग यहां पर दलदली गए थे उल्टा पानी और संसेट पॉइंट सारी जगह अच्छे से देखे और यहां की जो आबो हुआ है काफी सुन्दर है हमारे पास पहले तो केवल 36 गड़ के सलानी आते थे अभी कोलकता से जार्जगुणा से और विसाका पड़नम जो 36 गड़ के सीमाओं के जो टुरिस्ट है अभी हम वहां तक पहुंच रहे हैं वहां के लोग बहुत आने लगे और अब आपको दिखाते हैं खबरों का 2020